नमस्कार दोस्तों अभी वीडियो बना जता हूं मैं फिर देट हो जाता हूं इस बैक निफ्टी वाली वीडियो के लिए तो बैक निफ्टी की डेली जो रोटीन अपने उसकी चर्चा करेंगे इसके एक एक बैंक को पगड़के एक बार देखेंगे क्या के चल रहा है कहां नहीं चल रही है उसमें देन कोटक बैंक और विल बैंक किनि सब का व्यू में अपना तुँँगा तो कल के लिए उससे पहले फिर एक बार डिस्केलेमर दुबारा देख लेते हैं इस आर नोट भाई सेल रेक्रमेंडेशन वीडियो इस बीडियो इस बीडियो इस बीडियो प्लीज कंसल्ट यूर फाइनेशल एडवाईजर फस्टी थैंक यू सो मच अब आज यह बैंक निफ्टी की वीडियो बैंक निफ्टी की जो केंडर बनी है वो बनी है खराब तो कल आपको देखना होगा अगर यह 34,660 को तोड़के उसके नीचे वोल्ड ना करें दिखा स 34,400 तक के भी दर्शन हो सकते हैं इनकेस कल बार्ग मार्क निफ्टी के उपर चल पड़ता है 34,870 के उपर तो दुबारा से आपको जो आज हाई लगा है थैटीक निफ्टी का चार्ट कुछ और ही क्या रहा हैche मुझे मार्केट में तेजी दिख रही है कल भी तेजी दिख रही ठीक है जिसने जैसे मर्जी क्लोज किया हो क्यूंकि केद olivaj Hip Memegak Biz coconut अब गर्म दाम पर स्वार्ट में उपर का यह बट मैंने आपको आज नीचे की लेवल भी दे दिये इनके छैसो साथ तो पांसो साथ पांसो साथ भी तूटता है तो आपको चार सो भी देखने को मिल सकता है 34,400 ठीक है बागी देखते हैं मार्केट में क्या होता है कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात है नहीं अब आज यह एच्वी एफसी बैंक में और रिजन बताऊंगा मुझे बैंक निवटी क्यों उपर लग रहा है इसने भी अपना 1480 का लेवल जो होल्डर खायर उसके नीचे क्लोज नहीं किया 1480 क्लोजिंग इसकी उसके ऊपर ही आई है ठीक है और इसमें कल आप बाई करके चले है 1495 के उपर आगर आप बाई करते हैं ठीक है 1488 के उपर आप बाई करते हैं तो 1495 आपका पहला टार्गेट होगा 1505 आपका दूसरा टार्गेट होगा और इस बार इसने जिस दिन 1505 के उपर क्लोजिंग दे तो 1520 1525 आपको नेक्स दे दिखा देगा ठीक है यह है आपका इसको आप बाई करें यह मैंने 30 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है 635 के उपर आप बाई करें तो आपको कल पक्का से 641.42 दिखा देगा पक्का से 641.42 दिखा देगा वो डेली क्लोजिंग यह भी एक भी 630 के नीचे दे नहीं रहा तो जब तक आइसे बैंक 630 के नीचे डेली क्लोजिंग नहीं देगा तो मजबूत है भाई ठीक है दोनों अपने सपोर्ट पे हैं दोनों में सपोर्ट नहीं तोड़ा है इस वज़े से भी मुझे लग रहा है कि बैंक रिफ्टीकल तेज रहेगा एक्सिस बैंक डेली चार्ट लगाए तो यह थोड़ा जरूर नीचे आगे द्रोज हुआ है मैं डेली चार्ट लगाता हूं यह ठीक है बट इतना कुछ जादा खास है नहीं किसी बैंक ने ब्रेकडाउन नहीं दिया है जैसे कि परसो दिये थे परसो हर एक बैंक ने ब्रेकडाउन दिया था बट आज ऐसे किसी बैंक ने ब्रेकडाउन नहीं दिया है तो कल आप इसको 743 के उपर बाई करें टार्गेट आप करेगा 747 और अगर इसको पोजिशनली खेलना चाते हैं तो वही लेवल है जेस दिन 751 के उपर क्लोज कर देगा उस दिन इसको बाई करिए 780 और 800 प्लस के टार्गेट है चार इतना कंजेशन यहां पर हो चुका है ना अदो रखिये रहे आज फिर केंडल इसने खराब बना दिए पट है अपने सपोर्ट पर ठीक है तो अब इसमें गाईज लंबा खेलने वाले ना इसके उपर क्लोज आये तभी इसमें पोजिशन बनाए टार्गेट रखें अपना सबसे पहला अठारा सो पंद्रा और अठारा सो पंद्रा पे जरूर क्वाफिट बुक करें अठारा सो पंद्रा के उपर भी एक लोज देने में काम्याब हो जाता है तो आपको उननीस सो पचास देखने को मिल सकता है यह आप नोट कर लीजिए अग्ला अगला अथा अर्बेल बैंक आरविल बैंक को आप in-dusin-d bank के साथ लगा के चले रामलक्स पड़ है तो जिस दिन ये इंद्रुशिन बैंक चल पड़ेगा ये चलेगा कब ये चलेगा यह चलेगा जब तक इसके उपर close देते हैं इसको buy करना है और अगर कोई cash में buy करना चाहता है तो यहां पर भी कर सकता है SL रहेगा आपका 952 cash की buying में थोड़ा SL भी में नीचे पर target इसका 1250 है इंदुसिन बैंक का target 1250 है यह आप note कर लीजी ठीक है और यह कभी भी मुझे नहीं लगता 975 के नीचे close देगा इस level के नीचे close नहीं देगा 975 ठीक है 975 भी closing basis आप ऐसल लगा के 1250 के लिए इसको accumulate कर सकते हैं पर CE वाले खेलने वाले भाई आप उसी दिन भाई करें जिस दिन 1031 के उपर निकले और वहां पर closing ठीक है और S.E.R.BL बैंक चलेगा इसके पीछे पीछे चलेगा S.B.I. एक attempt लेगा कल यहां पर ऐसे करके एक attempt ले सकता है और कल आपको 427 दिखा सकता है S.B.I. ठीक है S.E.R. लगा के चलिए आप 416 का closing आइसकी 418 416 का S.E.R. लगा के चलिए 416 की नीचे भी चला जाता है तो कल ही आपको S.B.I. 427 भी दिखा सकता है ठीक है और अगर जो सेफ रहना चाता है वो इसको 421 के उपर बाई करिए 424, 427 कल इंट्राडेगे टार्गेट रहेंगा ठीक है 427 के उपर close करने में कामिया भी जाता है तो 440, 450 दिखा सकता है आपको जून मन्त के अंदर है ठीक है बंबन बैंक के नेगेटिव केंडल बनाईए कल इसमें कुछ मत करिए 346 के उपर बाई करिए 339 के नीचे सेल करिए 339 के नीचे आप सेल करते है तो आपका पहला तरगेट रहेगा 352 दूसरा टारगेट रहेगा 326 और अगर आप 346 के उपर बाई करते हैं तो पहले टारगेट रहेगा 357 तो यह था गाइस बैंक निफ्टी का फूरा हाल मैंने अच्छी से समझा दिया आपको बैंक निफ्टी में एक बार फिर आपको बता देता हूं कै बेंक में breakdown आया था, ऐसे किसी बेंक में breakdown नहीं आया है, अब ये पता नहीं future option कौन से इन्होंने इतना fall दिखा दिया है, मैं वही देख रहा था है, HDFC bank में भी breakdown नहीं है, ICI bank में भी breakdown नहीं है, बाकी तीनों खड़े हैं, जबकि जो परसों गिरावट आय थी, दो दिन पहले जो गिरावट आय थी, उसमें इन में भी breakdown था, HDFC bank, ICI bank, तो यहाँ पर ये शायद PE वालों को थोड़ा दाना वाना डालने के लिए नीचे लेगा है, ultimately खीचेंगे इसको उपर ही, या तो कल खीच दे, नहीं तो Friday से खीचना चालू करते हैं, अगर वीडियो पसंदार हैं, एलसे पसंदार हैं, प्लीज लाइक कीजिए वीडियो को, और चैनल को शेर कीजिए, थैंक्यू सो मच्च.